नमस्कार। PSYCHIATRY के एक नए टॉपिक में आज हम बात करेंगे OBSESSIVE COMPULSIVE DISORDER के बारे में। हम जानने की कोशिश करेंगे OCD क्या है और इसमें रिपीटेटिव थॉट्स किसके खिलाफ आते हैं। यह एक ऐसी समस्या है जो हमारे लाइफ की क्वालिटी को काफ़ी हद तक खराब करता है, क्योंकि इससे प्रभावित लोगों के दिमाग में लगातार एक जैसे ही थॉट्स आएँगे, एक जैसा ही डाउट बना रहता है, एक जैसे ही इमेजेस आते हैं। उन्हें पता होता है कि ये सारी चीज़ें गलत हैं, वो अपने आप को रेसिस्ट करने का प्रयास करते हैं लेकिन वो कर नहीं पाते हैं। स्पष्ट है कि इस तरीके के अगर रिपीटेटिव थॉट्स, डाउट्स या इमेजेस किसी के माइंड में आ रहे हैं जिन्हें वो जानते हैं कि ये उनके अपने खुद के सोच हैं, वो सेंसलेस हैं, ये बात भी उस पर्सन को पता होता है, लेकिन वो कोशिश करते हैं कि ऐसी बातें उनके दिमाग से चली जाएँ, लेकिन ऐसा वो कर नहीं पाते हैं। They are unable to do so. ये कारण होता है कि उसकी लाइफ की क्वालिटी खराब हो जाती है। ऑब्सेशन और डेलूजन दो अलग-अलग चीजें हैं। डेलूजन जिसमें हम जानते हैं ना, पर्सन को मजा आता है, वो जब अपने बारे में सोचता है तो उसे अच्छा लगता है, उसे लगता है कि उसके पास हनुमान जी की शक्तियाँ आ गई हैं, या फिर वो जो है उससे ज्यादा अपने आप को महसूस करने लगता है डेलूजन में। आप देखें इस इमेज में, ये है डिलूजन, यानी इससे पर्सन को काफी मजा आता है इस तरीके का सोच करके। यह ईगो सिंटोनिक बिहेवियर होता है डिलूजन। लेकिन OBSESSIVE COMPULSIVE DISORDERS में जो सिम्टम्स आते हैं उसके कारण पर्सन की लाइफ की क्वालिटी खराब हो जाती है। ये ईगो डिस्टोनिक होते हैं। अब बात समझें, डेलूजन क्या है? डेलूजन है ईगो सिंटोनिक। ये OBSESSIVE COMPULSIVE DISORDER ego dystonic है। जैसे पर्सन मंदिर में जाते हैं, जैसे इस इमेज को देखें, पर्सन मंदिर में जाते हैं, ऑब्सेशन की वजह से उन, उनके दिमाग में बार-बार आ रहा है कि मंदिर को, अ, मंदिर से इस मूर्ति को चुरा लें, यहाँ के इस घंटे को चुरा लें, भगवान के ऊपर यूरिनेट कर लें या भगवान को थप्पड़ मार दें, इस तरीके के गंदे विचार आते हैं। तो पर्सन को ऐसा लगता है कि ये इस तरीके का डिस्ट्रैक्टिंग जो थॉट्स आता है उसके कारण उसका पूरा का पूरा लाइफ की क्वालिटी खराब हो जाती है। इसीलिए ऑब्सेशन जो होते हैं वो ईगो डिस्टोनिक होते हैं, जबकि डिलूजन के बारे में हम सोचते हैं तो उस पर्सन को मजा आता है, वो ईगो सिंटोनिक होते हैं। इस बात पर बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए मैंने बताया कि, अ, ऑब्सेशन में पर्सन को लगता है कि वो जो कुछ भी सोच रहा है वो एक्चुअली वो नहीं सोच रहा है, उसके दिमाग में कोई ऐसा डाल रहा है, तो इसलिए ईगो एलियन या फिर इसे ईगो डिस्टोनिक, अ, थॉट्स के रूप में आप कह सकते हैं, जिससे वो काफ़ी परेशान रहते हैं। डिलूजन में मैंने आपको बताया था वो ईगो सिंटोनिक होता है और कहीं ना कहीं इस तरीके का सोचना उसकी लाइफ की क्वालिटी को इम्प्रूव करता है, उसे कॉन्फिडेंस में डालता है। चलिए अब बात करते हैं ट्रीटमेंट के ऑप्शंस पे। OCD का ट्रीटमेंट क्या हो सकता है? यहां पर हम बिहेवियरल थेरेपी और मेडिकल थेरेपी का सपोर्ट देकर के पर्सन को ट्रीट करने का प्रयास करते हैं। सवाल यह भी पूछा जाता है कि मोस्ट कॉमन ऑब्सेशन OCD में क्या होता है? डर्ट के अगेंस्ट ऑब्सेशन होता है, कंटामिनेशन के अगेंस्ट ऑब्सेशन होता है। तो कंपल्सन किसके अगेंस्ट होगा? डर्ट है तो कंपल्शन किसके खिलाफ होगा? वॉशिंग के खिलाफ नहीं। कंपल्शन जो कि सबसे मोस्ट कॉमन देखा गया है वो है चेकिंग का। वॉशिंग या क्लीनिंग मोस्ट कॉमन कंपल्शन नहीं है। जबकि ऑब्सेशन की बात करते हैं तो कंटामिनेशन या डर्ट सबसे कॉमन ऑब्सेशन है, जबकि कंपल्शन में चेकिंग मोस्ट कॉमन कंपल्शन है। कई बार ऐसा होता है कि पर्सन कहीं पर आ गए, कमरे में ताला बंद करके, उसके बाद बार बार वो वापस जाएंगे ताला चेक करने के लिए, या फिर मान लीजिए गाड़ी पार्क किया, उसके बाद वो गए, उन्हें डाउट हुआ कि उन्होंने चाबी लगाया है या नहीं लगाया है, सही से लगाया नहीं किया है, डोर बंद किया या नहीं किया है, तो ऐसे कई बार वो हरकत करते हैं। तो ये चेकिंग अधिकतर मामलों में कंपल्सिव बिहेवियर होता है। कंटामिनेशन या डर्ट ये सबसे बड़ा ऑब्सेशन होता है। OCD में एक बात और भी देखा गया है कि पर्सन के माइंड में ऑब्सेसिव थॉट्स आते हैं, वो ऑब्सेसिव थॉट्स को कंट्रोल करने का प्रयास भी करते हैं। वो जानते हैं कि ये चीजें गलत हैं, इसलिए उसे वो रोकने का प्रयास करते हैं। इसके कारण एंजाइटी होता है। अब एंजाइटी को कंट्रोल करने के लिए वो सोचते हैं कि ऐसे विचारों पर जो फोर्सफुल एक्टिविटी करनी चाहिए, चलो कर ही डालते हैं। मान लीजिए उन्हें लगा कि चारों तरफ डर्ट है, ये कंटामिनेशन के थॉट्स आ रहे हैं कि पता है ऐसा नहीं है, लेकिन फिर भी उनके दिमाग में आ रहा है ये बात, तो वो क्या करते हैं, एंजाइटी उनके दिमाग में आती है कि चारों तरफ गंदगी है, इसके कारण वो वॉशिंग करते हैं। उन्हें लगता है कि हैंड वॉश कर लेंगे तो थोड़ा रिलीफ मिल जाएगा, लेकिन ऐसा करने से टेम्परेरी रिलीफ मिलता है, फिर ऑब्सेसिव थॉट्स रिपीटिटिव अटैक की साइकिल चलाते हैं। इसके कारण पर्सन की लाइफ की क्वालिटी काफी हद तक खराब हो जाती है। डायग्नोसिस कैसे बनाई जाएगी उसको देख लें।
कई बार पेशेंट आपके पास आते हैं तो आपको पता होना चाहिए कैसे इसकी डायग्नोसिस बनाना है। रिपीटिटिव अनप्लेजेंट ऑब्सेशन है और कंपल्सिव एक्टिविटी भी होगी और वो चीज़ें लगातार पूरे दिन उनके दिमाग में बना रहता है और ऐसा करीब पिछले दो हफ्तों से हो रहा है, एटलीस्ट टू वीक से हो रहा हो। बहुत सारे लोग होते हैं जिनके दिमाग में बातें आती रहती हैं और वो चीज़ें लगातार चलती रहती हैं, चलती रहती हैं और कंपल्सिव एक्टिविटीज़ के लिए फोर्स करती हैं। पर्सन को पता होता है कि वो सारी चीज़ें उसके अपने खुद के दिमाग की उपज है और वह जानते हैं कि इसमें इस तरीके की जो चीज़ें हैं उनके दिमाग से आ रही हैं। एटलीस्ट इस तरीके का एक ऑब्सेशन हो या कंपल्सिव बिहेवियर हो जो कि बहुत तेजी से आ रहा है, उनको पता है कि इसका कोई कारण नहीं है लेकिन फिर भी उनके दिमाग में आ रहा है और वह पर्सन उसे रोकने का प्रयास भी कर रहे हैं एटलीस्ट वन ऑब्सेशन के लिए या कंपल्सन के लिए, और वो रेसिस्ट भी नहीं कर पा रहे हैं, उन्हें पता है ऐसे विचार नहीं आने चाहिए, तो फिर आप OCD की डायग्नोसिस बना सकते हैं। ट्रीटमेंट के ऑप्शंस में मैंने आपको बताया कि मेडिकल थेरेपी में आप ड्रग थेरेपी और बिहेवियरल थेरेपी दोनों के ऑप्शंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक्सपोजर एंड रिस्पॉन्स प्रिवेंशन, जैसे इस पर्सन को ऑब्सेशन है कंटामिनेशन का, दिमाग में थॉट्स आए, हाथ गंदा है, ठीक है, तो हाथ गंदा कर दीजिए और हैंड वॉशिंग रोक दीजिए, यानी एक्सपोजर तो आपने किया, रिस्पॉन्स को प्रिवेंट कर दीजिए, तो बाद में पर्सन को हैबिचुअल हो जाएगा, उसे ऐसे आइडियाज आने बंद हो जाएंगे। तो इसमें आप क्या करते हैं, ये एक्सपोजर और रिस्पॉन्स प्रिवेंशन की जो थेरेपी है इसमें आप पहले एक्सपोजर देते हैं और उसके बाद रिस्पॉन्स को प्रिवेंट करते हैं। ऐसे मामले में धीरे धीरे करके हमें शुरुआत करनी चाहिए। हम आ, सबसे पहले लीस्ट एंजाइटी वाले सिचुएशंस का एक्सपोजर देंगे और उसके बाद रिस्पॉन्स को प्रिवेंट करेंगे। फिर जैसे जैसे पर्सन हैबिचुएट होते जाएंगे वैसे वैसे ज़्यादा एंजाइटी वाले कंडीशंस उनके लिए एक्सपोजर वाली सिचुएशंस हम देंगे। इसी तरीके से नेक्स्ट थेरेपी हो सकती है थॉट स्टॉपेज। थॉट स्टॉपेज में क्या करते हैं, मान लीजिए वो पर्सन मंदिर में गए और उन्हें लगा कि इस तरीके का कुछ आ, मंदिर में जाने पर उनके दिमाग में विचार आते हैं कि आ, मुझे भगवान को गाली देना है, मंदिरों को मीन्स मूर्तियों को तोड़ देना है, या फिर कुछ भी ऐसे दिमाग में विचार आ रहे हैं, कोई भी विचार हो सकता है, इसमें से कोई सा भी आप ले लें। तो आ, मान लीजिए ऑब्सेशन ही आया, मन में विचार आया कि मंदिर में जाऊंगा, भगवान का की मूर्तियों पर जाकर के यूरिनेट कर दूंगा, भगवान को थप्पड़ मार दूंगा, ऐसे विचार पर्सन के आ, सोच में आ रहा है। तो जो ही ऐसे विचार आएंगे तुरंत उस पर्सन को कहा जाता है कि वो जोर जोर से चिल्लाएं, स्टॉप स्टॉप स्टॉप, ताकि उनके दिमाग से ऐसे विचार आने बंद हो जाएं। तो कहने का मतलब यह है कि वो पर्सन लगातार जो ही उस तरीके के विचार आएंगे तुरंत अपने आप को रोकने के लिए दिमाग में बार बार बोलेंगे स्टॉप स्टॉप स्टॉप, और इस तरीके के थॉट स्टॉपेज की टेक्निक अपनाई जा सकती है। रिलैक्सेशन टेक्निक, इसका भी इस्तेमाल करके OCD पर विजय पाया जा सकता है, कंट्रोल पाया जा सकता है। तो OCD एक बहुत बड़ी समस्या है, लेकिन अगर पर्सन रेगुलर योगा कर रहे हैं, वो रिलैक्सेशन टेक्निक का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो OCD को क्योर कर पाना काफी आसान हो जाता है। इसके अलावा सिस्टमैटिक डिसेंसिटाइजेशन, ये सिस्टमैटिक डिसेंसिटाइजेशन की टेक्निक क्या है, इसको आप स्पाइडर के इस इमेज की मदद से आप देख सकते हैं। ये एक छोटी सी बच्ची है जिसे स्पाइडर से डर लगता है। पहले क्या किया गया, स्पाइडर का फोटो दिखाया गया, देखिए फोटो से डर रही थी। फिर कहा गया बेटा इसको छू करके देखिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। उसने इसका पिक्चर देखा, कोई डर नहीं लगा। फिर क्या हुआ, खिलौने से डर लगना शुरू हुआ, नेक्स्ट लेवल पर लेकर के आए। उसके बाद उसके हाथों में उस खिलौने को दिया गया, बोला गया देखो कुछ भी तो नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, घबराना नहीं। तो इस तरीके से उसका डर खत्म हुआ। और जब वो खिलौनों खिलौने के लिए हैबिचुएट हो गई, फिर उसके हाथों में डेड स्पाइडर रखा गया। डेड स्पाइडर को स्टार्टिंग में तो उसे डर लगा, लेकिन बाद में उसने देखा कुछ तो नहीं कर रहा है स्पाइडर। तो इस तरीके से सिस्टमैटिक डिसेंसिटाइजेशन की टेक्निक में अगले लेवल पर थोड़ी दूरी पर स्पाइडर को दिखाया गया। उसे काफी हद तक पता चल चुका था कि ये हार्म नहीं पहुंचाता है। उसके बाद लाइव स्पाइडर को उसके हाथ के सामने लाया गया, डर काफी हद तक कम हो चुका। आप देखिए डर लगातार कम होता गया है और लास्ट में चल करके वो, वो खुद ही इस तरीके के मामलों में अब उसको बिल्कुल डर नहीं लगता है, लाइव स्पाइडर के साथ वो खेल सकती है। तो ये सारी सिचुएशंस हम ले सकते हैं। इसके अलावा बिहेवियरल थेरेपी में आप एवर्सिव कंडीशनिंग टेक्निक्स भी होती हैं। तो ये एंजाइटी के मामलों में इस तरीके की चीज़ें दी जाती हैं, या फोबिया का कोई मामला होता है तो ऐसे मामलों में किया जाता है, उस टेक्निक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब चलते हैं ड्रग थेरेपी के बारे में। OCD में कई अलग अलग तरीके की ड्रग्स के नाम बताए जाते हैं, लेकिन उसमें से अधिकतर का फंक्शन सीरोटोनिन न्यूरोट्रांसमीटर के रीअपटेक को रोकने का होता है। तो यहां पर आप देखेंगे ये एसएसआरआई जो ड्रग्स हैं, सेरोटोनिन के रीअपटेक को रोकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे इस जगह पर जो रीअपटेक होता है, इस बात को यहाँ पर और अच्छे तरीके से हम विजुअलाइज कर सकते हैं। जो न्यूरोट्रांसमीटर्स बनते हैं, देखिए यहाँ पर न्यूरोट्रांसमीटर बना, ट्रिप्टोफैन, ट्रिप्टोफैन की मदद से सेरोटोनिन न्यूरोट्रांसमीटर बनाया गया। ये न्यूरोट्रांसमीटर वेसाइकल्स में बंद किए गए, ये रिलीज किए गए हैं। रिलीज किए जाने के बाद जब इनका एक्शन हो जाता है तो फिर इसमें से कुछ मात्रा में ये वापस ले लिए जाते हैं और कुछ यहाँ मेटाबोलाइज हो जाते हैं। प्रयास यह है कि सेरोटोनिन का लेवल बना रहे, सेरोटोनिन ज़्यादा से ज़्यादा समय तक यहाँ पर अपना एक्शन दिखा सके, इसलिए हम इसके रीअपटेक को रोकना चाहते हैं, क्योंकि जितने ही ज़्यादा समय तक सेरोटोनिन इस सिनेप्टिक क्लैफ्ट में बना रहेगा उतना ही ज़्यादा देर तक सेरोटोनिन रिसेप्टर पर यह अपना एक्शन दिखा सकेगा, जिसके कारण पर्सन का कॉन्फिडेंस बढ़ा रहेगा। तो इसीलिए हम एसएसआरआई देते हैं, जिसमें सेरोटोनिन रीअपटेक को इनहिबिट करके हम पेशेंट की कंडीशन को इम्प्रूव करने का प्रयास करते हैं। तो इसमें बिहेवियरल थेरेपी के अलावा जो मेडिकल थेरेपी है, इसमें हम ड्रग्स देते हैं जो ख़ास तौर पर सेलेक्टिव सेरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर्स होते हैं। इसमें citalopram, fluoxetine, escitalopram, fluvoxamine, paroxetine, sertraline करके ड्रग्स शामिल हैं। तो स्पष्ट है, हम लोगों ने समझ लिया बिहेवियरल थेरेपी और ड्रग थेरेपी कैसे पर्सन को उसकी कंडीशन को इम्प्रूव करते हैं। अब सवाल यह उठता है कि रेसिस्टेंट OCD के केसेस का थेरेपी क्या होता है। तो ऐसे मामलों में आईवी क्लोमिप्रामिन देना पड़ता है। इसके अलावा RTMS, repetitive transcranial magnetic stimulation technique अपनाना पड़ता पड़ सकता है। ओवरऑल कुछ इस तरीके का डिवाइस होता है जो ब्रेन को स्टिमुलेट करता है, अलग अलग लेवल पर ट्रांसक्रैनियल मेडिकल मैग्नेटिक स्टिमुलेशन दे करके पेशेंट की कंडीशन को इम्प्रूव करने का यह प्रयास रेसिस्टेंट OCD के मामलों में काफ़ी इफेक्टिव है। आप यहां पर देखें ब्रेन को कैसे स्टिमुलेट करने के ये टेक्निक अपनाई जाती है और यह टेक्निक रेसिस्टेंट OCD को ट्रीट करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। हालांकि जनरल OCD के मामलों में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। यह टेक्निक न सिर्फ OCD में बल्कि डिप्रेशन के मामलों में या फिर PTSD, post traumatic stress disorder के मामलों को भी ट्रीट करने के लिए काफ़ी इफेक्टिव होती है। तो पीटीएसडी यानी पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर हो, डिप्रेशन हो या फिर OCD हो, उन सभी मामलों में रिपीटेटिव ट्रांसक्रैनियल मैग्नेटिक स्टिमुलेशन काफ़ी इफेक्टिव है। इसमें हम लोगों ने माइक्रो इलेक्ट्रोड्स को इस्तेमाल कर किया है और ये OCD, डिप्रेशन, पीटीएसडी का नाम हमें पता होना चाहिए। इसके साथ ही साथ डीप ब्रेन स्टिमुलेशन की टेक्निक भी होती है। डीप ब्रेन स्टिमुलेशन में क्या करते हैं? डीबीएस या डीप ब्रेन स्टिमुलेशन टेक्निक में आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर ब्रेन के भीतर हम इलेक्ट्रोड्स लगा करके हम स्टिमुलेट करते हैं। काफ़ी हद तक ये रेसिस्टेंट मामलों में ही इस तरीके की टेक्निक अपनाई जा सकती है। अब ये देखें, डीप ब्रेन स्टिमुलेशन का यह प्रयास कब किया जाता है? जब सारी चीज़ें बहुत हद तक इफेक्टिव नहीं रह पाती हैं तभी इस डीबीएस टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता है। आप यहाँ पर देखिए, ब्रेन के भीतर इलेक्ट्रोड फिट किए गए हैं और इस टेक्निक की मदद से भी हम रेसिस्टेंट OCD का ट्रीटमेंट कर सकते हैं। इस टेक्निक की मदद से न सिर्फ हम OCD बल्कि पार्किंसोनिज्म के प्रॉब्लम्स के लिए भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अल्टीमेट ऑप्शंस के रूप में साइको सर्जरी, जिसमें सिंगुलोटॉमी, जिसे मोनिज ने इस टेक्निक का इस्तेमाल किया था। सिंगुलोटॉमी में इस टेक्निक का इस्तेमाल पहली बार मोनिज ने किया था, जिन्हें हम फादर ऑफ साइको सर्जरी कहते हैं। इन्हें इस एक्शन के लिए नोबेल प्राइज दिया गया था। यहाँ कुछ जो टेक्निक्स हैं जनरल साइको सर्जरी के मेथड से, इसमें सिंगुलोटोमी को आप देख सकते हैं, कैप्सुलोटोमी या फिर डीप ब्रेन स्टिमुलेशन के टेक्निक्स को हम देख सकते हैं। सिंगुलेट गायरस के इस रीजन को साइको सर्जरी के दौरान हम इन्वॉल्व करते हैं। यहाँ ये है सिंगुलोटोमी और बाकी जो साइको सर्जरी के तरीके हैं उसको आप यहाँ पर देख सकते हैं। पहली बार मोनिज ने इस तरीके की सर्जरी साइकेट्रिक इलनेस के लिए इस्तेमाल किया, जिसके लिए नोबेल प्राइज मिला। तो इस तरीके से हम लोगों ने रेसिस्टेंट केसेस के बारे में भी पढ़ लिया। इससे पहले ही हमने बिहेवियरल थेरेपी के बारे में भी स्टडी कर लिया है। बिहेवियरल थेरेपी में क्या-क्या टेक्निक अपनाई जाती है इसको मैंने आपको बताया है कि हमने ERP exposure and response prevention, जिसमें मैंने बताया था धीरे-धीरे हम एक्सपोजर बढ़ाते जाते हैं और जो एंजाइटी है उसको कम से कम रखने का, जैसे जैसे कम होने लगता है वैसे वैसे हम रिस्पॉन्स को प्रिवेंट करने का प्रयास करते हैं। तो रिस्पॉन्स ना होने पाए इसके लिए हम पर्सन को मोटिवेट करते हैं और एक्चुअल में यही थेरेपी यहाँ पर काम करती है कि हमने हाथ में डस्ट लगाया और रिस्पॉन्स करने को मना किया कि आप कुछ मत करो, और इसकी वजह से इलनेस ये धीरे धीरे इम्प्रूव हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर प्रिंसिपल ऑफ हैबिचुएशन लागू होता है। आप समझ सकते हैं ना, प्रिंसिपल ऑफ हैबिचुएशन, आदत पड़ जाएगी उसके साथ जीने की। इसके अलावा अगर प्योर ऑब्सेशन है, जैसे मंदिर में जा करके घंटा मीन्स वहाँ पर क्या करने का मन किया, चोरी करने का मन किया, भगवान को थप्पड़ मारने का मन किया, यूरिनेट करने का मन किया, तो ऐसे ऑब्सेसिव जब थॉट्स आते हैं तो तुरंत स्टॉप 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 जोर जोर से बोलना है, ताकि ऐसे आइडियाज दिमाग में आने बंद हो जाएं। तो ये जो हम आ, सोचते हैं कि जो ही ऑब्सेसिव थॉट्स दिमाग में आने लगे तो उसको कैसे रोका जाए, उसके रोकने का एक तरीका ये भी हो सकता है। हालांकि ये प्रैक्टिकली बहुत पॉसिबल नहीं है, क्योंकि कभी भी विचार आ सकता है ना, विचार तो कहीं भी भी आ सकते हैं, तो इसीलिए हम इस तरीके को नहीं अपना सकते कि हम स्टॉप स्टॉप जोर से चिल्लाएं। इसके अलावा थॉट फ्लडिंग अगर हो रहा हो, जैसे विचार बहुत ज़्यादा उड़ रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, उन सारे विचारों को रिकॉर्ड करेंगे और उसको अपने ही वॉइस में रिकॉर्ड करके रोज चार घंटे सुनेंगे तो क्या पड़ेगा, आदत पड़ जाएगा। जैसे हमें डर लगता है ना कि ऐसे विचार आते हैं तो मैं घबरा जाता हूं, मैं परेशान हो जाता हूं, ठीक है, उस बात को रिकॉर्ड ही कर डालो और दिन भर सुनो, दिन भर सुनिए, दिन भर सुनिए, दिन भर सुनिए, अल्टीमेटली क्या होगा, आदत पड़ जाएगा, हैबिचुएट हो जाएंगे। इसके अलावा कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी के भी ऑप्शंस जो बाकी हो सकते हैं उनको भी अप्लाई किया जा सकता है। तो इस तरीके से हम लोगों ने OCD के डिफरेंट एस्पेक्ट को समझा है।